गुड मॉर्निंग बाबू, class 8, ध्यान दो। आ, आप लोग का आज चैप्टर 2 जो था, ये सेक्शन जो हमने बोला था मर्केंटिलिज्म का स्टडी करने के लिए, तो ये इसमें तीन चार पार्ट तुम्हारा हो जाएगा। तो मैं आ, एक स्टडी करने के बाद में एक पार्ट का वीडियो मैं इसमें भेज रहा हूँ, नेक्स्ट ऐसे पार्ट वाइज मैं भेजते रहूँगा। देखो चैप्टर 2 में जिस दिन हम लोग टेक्स्ट बुक रीडिंग किए थे उस दिन मैंने तुमको बताया था कि European powers in India, Bharat में जो हमारे यूरोपीय साम्राज्य का आना हुआ, यूरोपियन शक्तियाँ जो होती है हमारी, यूरोपीय देश की जो एक्चुअल पावर था हमारा, वो भारत में कैसे आया। तो इस चैप्टर में मेजर तौर पर हम इन्हीं तीन चार पाँच चीज़ों का ना अच्छे से स्टडी करेंगे। एक मर्केंटिलिज्म यानी कि तुम्हारा ये मर्चेंट शब्द से तुम्हारा बना है, जिसको हम लोग वाणिज्यवाद कहते हैं, वाणिज्य कहते हैं। जैसे एक हमारा कॉमर्स, कमर्शियल, कमर्शियलिटी होती है, व्यापार और व्यवसाय हमारा होता है। और उसी तरीके से फ्रीली किसी चीज़ों का ना मार्केट में ट्रांजैक्शन करने की जो आज़ादी हमारी होती है उसको हम लोग वाणिज्य भी कहते हैं, मर्केंटिलिज्म भी कहते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है तुम्हारा ट्रेड वार्स। तो ट्रेड वार्स में मैंने तुमको जस्ट इसके बताया था कि ये इंट्रोडक्शन के बाद में ट्रेड वार्स ही होगा। अब ट्रेड वार्स में क्या है कि सोलह सौ के बाद है ना, यूरोपियन कंट्री में जितने भी मतलब ऐसे एम्बिशियस कंट्री थी जो ट्रेड और कॉमर्स को ना प्रमोट करना चाहती थी और अपना इनकम को बढ़ावा देना चाहती थी, तो वो टेक्नोलॉजिकल मतलब इन्वेंशन पर विशेष जोर देने लगे। और यूरोपियन कंट्री से भारत का कनेक्टिविटी तो पहले से भी था, लेकिन पहले का जो कनेक्शन था हमारा बाई रोड हुआ करता था, है ना। एयरवेज की तो खैर कोई बात ही नहीं थी, रोडवेज ही उसमें हुआ करता था। तो रोडवेज या रेलवेज भी बहुत आधुनिक है, तो रेलवेज का तो खैर बात ही नहीं था, एकमात्र रोडवेज था। और ये 1600 के बाद में जो इन्वेंशनल ये टेक्नोलॉजिकल जो हमारी इम्प्रूवमेंट हुई उसमें सी रूट का पता चला, जो एक नई चीज़ था, ठीक है। तो उस सी रूट के माध्यम से पोर्तुगीज़ हो गए, डच हो गए, फ्रांसीसी हो गए, ब्रिटिश हो गए, हर एक कंपनियां भारत में आई, है ना, और अपना बिजनेस और व्यवसाय को स्टेबल करने का प्रयास उन्होंने प्रारंभ कर दिया, है ना। तो ये जो ट्रेड वार्स हमारा, तो इसमें जो टर्म आ रहा है, इसमें यही इसका कारण था कि हर कंपनी चाहती थी ना कि एक ही प्रकार की गुड्स, क्योंकि देखो यूरोपियन कंट्री में भारत के जो सबसे एवन क्वालिटी के कपड़े थे हमारे रॉ मटेरियल्स, उसकी रिक्वायरमेंट थी। इसके अलावे ये भारतीय मसाले जो थे यूरोपियन कंट्री जो ठंडे प्रदेश थे, वहाँ के खाने को सुरक्षित रखने में मदद करते थे तो उसकी रिक्वायरमेंट थी। सस्ते लेबर चाहिए था, वो आपको भारत में उपलब्ध था हमारा, चीप लेबर जिसको हम लोग कहते हैं, है ना। इसके अलावा उन्हीं तैयार मालों को ना मार्केट में बेचने के लिए एक बड़ा मार्केट भी जो चाहिए था वो भारत ही हमारा था। तो इस प्रकार से हर एक कंपनी मुनाफा कमाना चाहती थी। नतीजा ये हुआ कि समुद्री क्षेत्रों में ये कंपनियां आपस में झगड़ा करने लगी और एक दूसरे के जहाज़ों को डुबाना, एक दूसरे को व्यापारिक नुकसान पहुंचाना, ऐसी गतिविधियां शामिल हो गई थी, जिसमें ट्रेड वार्स हमारा एक टर्म आता है। देखो इसमें दे रहा अभी पोर्तुगीज हो गए, डच हो गए, फ्रांसीसी हो गए, ब्रिटिश हो गए। ये क्रम भी था हमारा आने का, पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर फ्रांसीसी आए, है ना, और इसके बाद में ब्रिटिश आए। तो इंग्लिश ये East India Company, the founding of the British rule in India. तो ये सबसे बड़ा, चूंकि देखो ईस्ट इंडिया टर्म इसमें बार बार आता है, तो हर एक जो देश थे ना, पोर्तुगीज हो, डच हो, फ्रांसीसी हो, ब्रिटिश हो, ये सब लोग ईस्ट इंडिया, ये पूरब की तरफ का देश है भारत, है ना, और ये जो कंपनी स्टेबल की जाती थी भारत आने के लिए, तो उसका नाम था हमारा ईस्ट इंडिया कंपनी, है ना। तो ये सबसे बड़ा रोल प्ले किया इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी। हालांकि पोर्तुगीज का भी था, डच का भी था, फ्रांसीसी का भी था, डेनिश भी था, है ना, और ब्रिटिश था। लेकिन इस ट्रेड वार में सफल हुआ हमारा ब्रिटिश, जो अगले सीक्वेंस में हम लोग पढ़ेंगे ट्रेड वार्स के बारे में। और द बैटल ऑफ प्लासी, तो battle of Plassey, Buxar and treaty of the Allahabad Prayagraj. तो बैटल ऑफ प्लासी, जो प्लासी की लड़ाई थी, बक्सर का जो लड़ाई था, अभी देखो ये तो ट्रेड वार जो था ना, ये यूरोपियन कंट्री के आपसी देशों के बीच में ही जो झगड़े हो रहे थे इंडिया में स्टेबल होने के लिए। और यहाँ पर क्या हुआ कि जब इंडिया में ये स्टेबल हो गया, ठीक है, तो अब भारत में कैसे इसका विस्तार किया जाए, तो वहाँ बंगाल के जो नवाब थे वहाँ पर प्लासी की लड़ाई हुई, फिर उन्हीं लोगों से बक्सर की भी लड़ाई हुई, और ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, यानी कि तुम्हारा इलाहाबाद में जो संधि हुई हमारी ये गिलानी के साथ में, तो ये मुगलों को कमज़ोर करने के लिए किया गया था। तो ये सब सीक्वेंस में हम लोग ने इस चीज़ों को पढ़ने का प्रयास करेंगे, जो ये तुम्हारे बुक में तुमको दिए हुए हैं। इस सेक्शन में मर्केंटिलिज्म का जो टर्म हमारा बताने का प्रयास किया गया है, व्यापार और व्यवसाय हमारा क्या होता है, तो ये बार बार मैं बोल रहा हूँ, तो simply means that the commercial lism, ये व्यापारिक गतिविधियों को ही ना आगे बढ़ाना हमारा जो होता है वो वाणिज्यिक वाणिज्यिक व्यवस्था कहलाती है, मर्केंटिलिज्म कहलाती है। ये पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल सिस्टम को दुरुस्त करने का हमारा काम करता है और इसके बहुत सारे पॉजिटिव बैलेंस हमारे ट्रेड का है। और इसमें एडम स्मिथ ने एक विचार व्यक्त किया था कि व्यापार और वाणिज्यिक गतिविधियों को, है ना, प्रमोट करने के लिए, एम्पावर्ड करने के लिए और एक से ज़्यादा दूसरी जगह पर उसके साम्राज्य स्थापित करने के लिए या तुम्हारे उसके विस्तार करने के लिए, ए, मतलब कोई ऐसा सेंट्रल पावर और उसके गाइडलाइन की ज़रूरत का हमारा ना होना चाहिए। कहने का मतलब है कि एक बड़ी कंपनी से लेकर के एक कैंडल बनाने वाला भी ना, आ, मतलब आ, ये प्रो, प्रोड्यूसर और कंज्यूमर के बीच में कोई मीडिया ना हो, उसकी डायरेक्ट कनेक्टिविटी हो, है ना। और इसीलिए देखो इसमें एडम स्मिथ का तुम्हारा फोटो भी बना दिया गया है और इसमें तुम्हारा फैक्ट फाइल में एडम स्मिथ के बारे में बताया भी गया है कि invincible hand describe how without any central direction in a free market economy of the baker and the candle sticks maker provide what people need. ये डायरेक्ट ऐसी खुली व्यवस्था हमारी थी, फिलोसफिकल बेस पर हमारा ये आधारित है ट्रेड का जो कंसेप्ट, ये ओपन करने की बात इन्होंने इसमें आ, कही है। इसके बाद में देखो एडवांटेजेस के बारे में, तो एडवांटेजेस में तो यही हुआ, नेशन बिकम द इम्पीरियलिज्म। हालांकि ये जो साम्राज्यवादी जो प्रवृत्ति है जिसको इम्पीरियलिस्टिक कहा जाता है, ये तो कोई अच्छी चीज़ नहीं कही जाएगी, लेकिन चलो प्रतिस्पर्धा जो थी, कंपटीशन था, ट्रेड कंपटीशन था, उसमें ये बातें वो जो देश यहाँ आ रहे थे उनके लिए बेहतर था कि चलो कॉलोनीज फॉर्म करके वो अपना मैक्सिमम मुनाफा कमा रहे थे। लेकिन भारत जैसे जो विकासशील यानी कि डेवलपमेंट बेस्ड कंट्री या तुम्हारे डिपेंडेंट कंट्री, बहुत सारे ऐसे भी पुअर और छोटे स्टेट थे हमारे जो कहीं ना कहीं उनके ऊपर में डिपेंडेंट थे, तो ये एक सर्टेन टाइम के बाद में ना इनकी मोनोपोली रन करने लगी। तो इसमें देखो डिसएडवांटेज की भी चर्चा की गई है, उसमें बहुत छोटे स्तर पर उसके एडवांटेजेस की चर्चा की गई जो कहीं ना कहीं डिसएडवांटेजेस में भी हमारा कन्वर्ट कर गया। अब डिसएडवांटेजेस में क्या हुआ, कॉलोनीज फॉर्म हुआ, अपराधीनता यानी कि तुम्हारी गुलामी का आना, तुम्हारे फ्रीडम का छीन जाना, तो ये सब इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हमारे हैं। देखो कॉलोनीज इंपीरियलिज्म फॉर दी, तो ये सब साम्राज्यवाद ये कोई अच्छा नहीं माना जाता था। एंशिएंट टाइम से ही तुम लोग देखोगे ये साम्राज्यवादी प्रवृत्ति नहीं ना मुगलों के टाइम में भी और जो भी दिल्ली सल्तनत काल में या एंशिएंट पीरियड में भी तुम लोगों ने देखा होगा अश्वमेध यज्ञ वगैरह का होता था प्रयोजन जो साम्राज्य विस्तार के लिए होता था। तो वहाँ के कहीं ना कहीं जनता की ना आज़ादी छीन ये मतलब में खलल पड़ती थी, विघ्न पड़ता था, बाधा पहुँचती थी। तो कहने का मतलब है कि किसी व्यक्ति को गुलाम बना देना, किसी देश को उपनिवेश के तौर पर उसका शोषण और दमन करना, ये अच्छी बात हमारी नहीं मानी जाती है। अब देखो मेजर ग्लोबल ट्रेड के बारे में, तो इसमें दे रहा है कि after disadvantage of the Mughal empire, है ना, डिसइंटीग्रेशन ऑफ द उसके पतन के बाद में मराठा का उद्भव हुआ, बट वो भी एक सर्टेन टाइम के बाद में ना समाप्त हो गया। अफगान के अटैक के बाद में वो तुम्हारा, और अगले 20 सालों तक ना भारत में धीरे धीरे ये यूरोपियन कंट्री का हमारा आना प्रारंभ हो गया, जिसमें ब्रिटिश कंट्रोल जो है इंडिया ट्रेडिंग कंपनी जो थी हमारी हावी हो गई। तो ईस्ट इंडिया कंपनी में तुम्हारा इसमें यूरोपियन कंट्री जो थी हमारी, ये ब्रिटिश वाले इंडिया का कनेक्टिविटी यूरोप से हुआ, अफ्रीका से हुआ, मिडिल ईस्ट मध्य पूर्व से, और साउथ ईस्ट तो हम लोग एशियन कंट्री में तुम लोग देख ही रहे हो, आसियान में, आसियान में भी हम लोग का आता है, और ये आ, ये क्या कहते हैं सार्क में भी तुम्हारा ये नाम आता है। तो देखो ये इनका ट्रेड जो था, better transportation facility increase the facility of the Indian trade with the Europe and no doubt India always had contact with the, था रोडवे से था बट ये शिपिंग से तुम्हारा कनेक्टिविटी हमारी बनी। पढ़ोगे तो तुमको पाओगे, यही पढ़ाया भी था मैंने। तो ये यहाँ क्यों आना चाहते थे? यूरोपियन बॉट स्पाइसेस है ना, स्पाइसेस खरीदते थे अपने खाने को सुरक्षित और स्वादिष्ट बनाने के लिए। पूरी दुनिया में सबसे ए वन क्वालिटी के स्पाइसेस और सबसे डिश की जो वेराइटीज़ हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा पाई जाती है। तो ये उनको चाहिए था ठंडे प्रदेश से, उनको खाना टेस्टी बनाना हो, सामानों को सुरक्षित रखना हो। इंडिगो कपड़े को ये करने के लिए, रन करने, ये रंगने, रंगाई पुताई करने के लिए हमारा ये सोलपीटर के बारे में ये गन फैक्ट्री वगैरह में काम आती है। और टेक्सटाइल, टेक्सटाइल तो यहाँ का खैर कहना नहीं है, टेक्सटाइल ठीक है, सस्ते नहीं है, यहाँ के बहुत महंगे और ए वन क्वालिटी के हैं। तो अरिस्टोक्रेट क्लास हमारा होता है ना, जिसमें कुलीन वर्ग हमारे होते हैं, उन कुलीन वर्गों को ना ये सेटिस्फाई करता था। इसमें दिए भी होगा तुम्हारा, देखो अरिस्टोक्रेट यूरोपियंस को ना फुलफिल करने का हमारा प्रयास करता था। और China, India, South East Asia for the country century of the origin of the trade flows, ये धीरे धीरे बढ़ते चला गया। और यूरोपियन कंट्री से बेचा व्यापार और व्यवसाय होने के साथ साथ में ना हमारे आ, ये भारतीय मतलब लोगों का भी ना ये क्वाइन वगैरह गोल्ड वोल्ड सिल्वर वुल्वर का ये हुआ, इम्प्रूवमेंट इनका हुआ। तो वेस्टर्न पावर में इंग्लैंड हो गया, फ्रांस हो गया, यूनाइटेड स्टेट हमारे हो गए, जिसमें ये कंपनी जो ऑर्गेनाइज होकर के कॉलोनीज फॉर्म की हमारे यहाँ, डच हो गया, इंग्लिश हो गया, फ्रांसीसी हो गया, स्पेनिश हो गया, इंग्लिश भी हुआ, और ये इसके बाद में तुम्हारी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में आती है। ठीक है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब भारत में आती है तो उसके सी रूट्स के पता लगाने में दे रहा है कि क्रिस्टोफर कोलंबस ने भारत को खोज करने के लिए निकला था, बट वो तुम्हारा चौदह सौ बानवे में अमेरिका का खोज किया है ना। और ये वास्को डी गामा जो था निकला था कहीं और के लिए, बट ये पहुंचा तुम्हारा इंडिया में चौदह सौ अंठानवे में। तो देखो ये सी रूट में तुम्हारे बुक में नहीं दिया हुआ है, एक मेरे पास एनसीईआरटी की बुक है, उससे तुम देख सकते हो। भारत में आने वाले जो रास्ते थे हमारे, देखो ये ब्रिटिश है, है ना, आ, बहुत क्लोज कर देते हैं, आइसलैंड्स वगैरह हमारे हो गए, सेंट हेलेना, और ये केप ऑफ गुड होप, यही अफ्रीका से तुम्हारा ये रास्ता भटकते भटकते यहाँ पहुँचा। और जो उसको मैप प्रोवाइड किया गया था उसके अकॉर्डिंगली कुछ आइडिया लेने का प्रयास किया तो उसको पता चला कि ये यहाँ से उसको ना उम्मीद जगह था।
भारत के बारे में। यही इंडिया तुम्हारा मुंबई हो गया, मद्रास, चेन्नई, कोलकाता वगैरह जो सी रूट्स के थ्रू हमारे जो पोर्ट थे, सी पोर्ट थे जहाँ पर उनको पहुँचना था। तो ये तो इसको Cape of Good Hope Vasco da Gama ही नहीं दिया था। केप ऑफ़ गुड होप का मतलब, गुड होप का मतलब होता है उत्तम आशा, गुड का मतलब अच्छा आशा। यहाँ से उसको उम्मीद जगी थी कि भारत दिखाई देगा, तो इसीलिए केप ऑफ़ गुड होप कहा जाता है। और इसको हिंदी में कहोगे ना तो उत्तम आशा अंतर्द्वीप कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उत्तर ये उत्मासा अंतर्द्वीप है ना। तो उत्मासा अंतर्द्वीप उत्तम उत्तम विचार यहाँ से आया था और जहाँ से उसको होप यानी कि आशा जगी थी, है ना। तो ये उत्तम आशा लेकर के नहीं आगे की तरफ़ बढ़ा और चौदह सौ अंठानवे में वो तुम्हारा कालीकट के पास में पहुँचा था। कालीकट साउथ इंडिया का एक बहुत बड़ा जगह था जहाँ से ट्रेड एंड कॉमर्स की गतिविधियाँ हमारी अच्छे ढंग से चलती थी। तो ये तुम्हारे मेजर फैक्टर्स हैं जो तुमको इसमें जानना और समझना चाहिए। और देखो यहाँ पर एक वास्को डिगम्मा का फैक्ट फ़ाइल बना करके दिखाया है, बीस में चौदह सौ अंठानवे को पहुँचा था और ये यहाँ पर संधि हुई थी मुस्लिम मर्चेंट के साथ में और ये बिजनेस व्यापार को ना आगे बढ़ाने का हमारा प्रयास यहाँ से प्रारंभ हुआ। तो अब यहाँ ये इंट्रोडक्शन का जो था हमारा ये लर्न करने के पढ़ने के लिए जो दिया था मैंने, उसी में ये कंप्लीट इसका एनालिसिस हमारा इस वीडियो में तुम्हारा दिए हुए है। और अगला है ट्रेड वार्स, जिसमें पोर्तुगीज इन इंडिया, पहले पुर्तगाली पहुँचे, फिर तुम्हारे डच आए, फिर फ्रांसीसी आए और ब्रिटिश आए। ये सब आपस में झगड़ते रहते थे। झगड़ने का कारण मैंने स्पष्ट तुमको बता दिया कि ये पता लगा लिए और ये कंपनियाँ बीच में बढ़ती प्रतिस्पर्धा से भारतीय बाजारों में इन चीज़ों को ना कीमतें बढ़ने लगी थी, इससे मिलने वाला मुनाफा गिरने लगा था। अब इन व्यापारिक कंपनियों के फलने फूलने का एक यही रास्ता था कि वो अपने प्रतिस्पर्धी कंपनियों को ना खत्म कर दे, लिहाजा बाजारों पर कब्जा करने का होड़ होड़ मच गया। ये आपस में लड़ाई करने लगे। सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के आसपास में ये एक दूसरे के जहाज़ों को डुबो देते थे, रास्ते में रुकावट रुकावटें खड़ा कर देते थे, माल से लदे जहाज़ों को आगे बढ़ने से रोक देते थे और हथियारों के बम बल पर लूटपाट भी मचने लगी थी। तो हर एक कंपनी चाहती थी, पुर्तगीज चाहता था कि हम इंडिया में जमे रहें, डच चाहता था कि हम आपस में जमे रहें, फ्रेंच आपस में ये सोचे कि हम जमे रहें, ब्रिटिश कर अपना। तो देखो ये कहानी की पुनरावृत्ति अगेन इसमें हो गई। याद करो तुम्हारा सल्तनत पीरियड और मुगल पीरियड, या उसके पहले मोहम्मद गजनी और गजनवी का। भारत को कौन ज़्यादा लूट सकता है और कौन मतलब लंबे समय तक लूटेगा भारत को, ये अपनी ताकत के आजमाइश यहाँ पर लोग किया करते थे। वहाँ पर भी यही होता था। सत्ता का जो खेल था, साम्राज्यवादी प्रवृत्ति तो थी ही, और अपने आप को ना सेंटर में स्टेबल करने के लिए हर एक प्रकार की जो डायनेस्टीज थी आपस में कोलाइड करते रहती थी। तो ये भी तुम्हारा ट्रेड डायनेस्टिक तरीके कर सकते हो, क्योंकि ये थोड़ा आधुनिक लोग थे, वो मतलब सत्ता हासिल करने के लिए नहीं, ये ये केवल पैसे के लोभ और लालच में कंपनी वगैरह को प्रमोट करने के लिए हमारा आपस में लड़ाई किया करते थे। तो नेक्स्ट सेगमेंट में जब हम वीडियो बना के तुम लोग को सेंड करेंगे तो उसमें ये ट्रेड वार्स का होगा, लेकिन इसके पहले इसको हम लोग पढ़ेंगे तब इस पर हम वीडियो बना करके भेजेंगे, वो वॉल्यूम वाइज ही तुम्हारा वीडियो तुमको जाएगा। तो इस वीडियो में ये European powers came in India का एक तुम्हारा इंट्रोडक्शन है और कैसे ग्लोबल ट्रेड रूट्स हमारे फॉर्म हुए वो हमने उत्तमासांतर द्वीप के माध्यम से या उस मैप को दिखा करके तुमको बताने का प्रयास इसमें किया गया है, ठीक है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये वीडियो तुम्हारे लिए हेल्पफुल होगा इस सेक्शन को समझने के लिए, ठीक है। यदि फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो फिर तुम मुझसे पूछ सकते हो, ऑनलाइन मैं तुम्हारे लिए उपलब्ध रहूँगा, ठीक है बाबू। इस वीडियो में बस इतना ही, चलो ओके।